नमस्कार बच्चों, एलकेमी ओन्लाइन क्लास में आपका स्वावत हैं, मैं आपकी अध्य पिकार उपल बच्चों, आज हम नई मात्रा पढ़ेंगी, उकी मात्रा, यानि छोटे उकी मात्रा ये मात्रा नीचे लगती है, व्यंजन के नीचे लगती है कैसे लगती है, इसकी बारखडी कैसे बनती है और शब्द जोड कर हम कैसे बनाते तो आईए पहले सीखते हैं बारखडी और फिर शब्द जोड कर बनाना चलते हैं बारखडी की तरफ उ की मात्रा बचो ये छोटे उ की मात्रा है क उ की मात्रा कू ख उकी मात्रा खु ग उकी मात्रा गु ग उकी मात्रा गु जा में उकी मात्रा चु जा में उकी मात्रा चु जा में उकी मात्रा जु जा में उकी मात्रा जु न ता में उकी मात्रा तु ठा में उकी मात्रा ठु दा में उकी मात्रा डु धा में उकी मात्रा डु न में उकी मात्रा नू इससे आगे वाली भी व्यंजेन लगा कर आप बारखडी उकी बारखडी बना सकते हैं पा में उकी मात्रा पूल तो यह क्या बना पुल यानी ब्रीज बाके नीचे छोटे उकी मात्रा त्र तो जोड़के बना पुत्र क्या बना पुत्र पुत्र यानी सन यानी पीटा पश्या के नीचे छोटे उकी मात्रा दोनों को जोड़के बनाया पशू यानी एनिमल्स जिव जन्तू और जान्वर पशू गा के नीचे छोटे उकी मात्रा द गुड़ गुड़ यानी मीठा या गुड़ का चित्र है गुड़ सा के नीचे छोटे उकी मात्रा यी सुई ये सुई का चित्र है सा के नीचे छोटे उकी मात्रा बड़ी सुई सुई स स के उपर आकी मात्रा सा बड़ की नीचे छोटे उकी मात्रा न तो पूरा जोड़ के बनाया तो बना साबुन द की नीचे छोटे उकी मात्रा दू क में आकी मात्रा का न दू का न दुकान दुकान यानी शौप पार्टी गुल गुली व सुनहरी प्रकती और प्रानी जगत इसके नीचे उ और बड़ी उकी मात्रा है उ और बड़ी उकी मात्रा है आज हम सिखेंगे छोटे उकी मात्रा मात्रा ऊ-ध चोटा ओ और यह चोटे उकी मात्रा का चिन्द नहीं तो आओ दिखते हैं चोटे उकी मात्रा से पहला शप्त कौन सा बनता है चुया यह चित्र है चुया इसके नीचे लगी हुई है छोटे उकी मात्रा चुया गू गा के नीचे उकी मात्रा यानि छोटे उकी मात्रा ल में आकी मात्रा ला ब गुलाब जा के नीचे छोटे उकी मात्रा र में आकी मात्रा ब जुराब जुराब यानि सौक्स क के नीचे छोटे उकी मात्रा कूरसी इसके पीछे है बड़े की मात्रा कूरसी कुरसी यानि चैर क में छोटे उकी मात्रा कूरता ये कूरते का चित्रा है ब ग में छोटे उकी मात्रा गू ल में आकी मात्रा ला बगुला यह बगुले का चितर है क छ में छोटे उकी मात्रा चू अ में आकी मात्रा कच्छुआ कच्छुआ यानि टोटोईज बच्चो आज हमें छोटे ओकी मात्रा सिखी बारक्री सिखी, शब्द जोड़कर बनाना सिखा और साथ साथ में अपने अभ्यास पुस्तिका में से भी कुछ शब्द सिखे ये सारे शब्द आपको अपनी घर के अभ्यास पुस्तिका में लिखने हैं और यादता नहीं तब तक के लिए धन्यवाद